प्रदूषण से जुड़ी हुई दिल्ली में यमुना नदी पर प्रदूषण बढ़ने के साथ ही सियासत भी गर्मा गई है। केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh Shekhawat ने दिल्ली सरकार पर केंद्र के फंड का सही इस्तेमाल नहीं करने का आरोप लगाया है। उनसे बात की हमारे संवाददाता कुंदन ने।
दिल्ली में यमुना गंदी है और उसको लेकर राजनीति शुरू हो गया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh Shekhawat मौजूद, उनसे बातचीत करेंगे। आम आदमी पार्टी जो कि दिल्ली में सरकार है, वो बहुत साफ आरोप लगा रही है कि जो तीन बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, नमामि गंगे से लेकर और उत्तर प्रदेश और हरियाणा की वजह से आज यमुना के हालात है।
देखिए, दिल्ली में 2445 करोड़ रुपए की योजनाएं नमामि गंगे के अधीन स्वीकृत हुई थी, लेकिन दुर्भाग्य से वो इन योजनाओं को के टेंडर प्रक्रिया में जितना योजना के पूरी होने में पूरा समय लगना चाहिए था, लगभग दो साल का, उससे ज़्यादा समय लगा है। और जितना उस योजना के टेंडर के बाद में वर्क एलोकेशन से पूरा होने में दो साल का समय लगना चाहिए, उससे ज़्यादा टाइम डिले चल रहा है। और मुझे लगता है कि ये जब तक काम पूरे नहीं होंगे, ये काम जो है ये यमुना की स्वच्छता को, यमुना साफ़ हो सके, ये संभव नहीं होगी। गंगा नदी पर मिशन नमामि गंगे में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो हमने काम किया, क्योंकि हमने तय समय में परियोजनाओं को पूरा किया, आज परिणाम आप देश के सामने है, दुनिया के सामने है। Water being state subject, implementation की जिम्मेदारी राज्य सरकार की थी। यमुना के फेल्योर, यमुना की दुर्दशा की जिम्मेदार यदि कोई है तो केवल और केवल Kejriwal की सरकार है।
सहायक नदियों पे भी बात हुई थी कि नमामि गंगे के तहत जो यमुना है या जो भी गंगा से जुड़ती है, तो उस पर मोटे तौर पे अगर हम प्रोजेक्ट की बात करें, बड़े प्रोजेक्ट की बात करें, तो वो कौन-कौन से प्रोजेक्ट को लेकर सेंटर ने फंडिंग की थी और उस पर स्टेट्स का क्या प्रोग्रेस है? क्या आप लोगों ने उनको वार्न किया था कि इसको लेके कि स्लो चल रहे हैं आप?
देखिए, हमने दिल्ली सरकार के साथ में मीटिंग्स भी की, बार बार अधिकारियों के स्तर पर भी इस विषय को चेताया गया, हमारे अधिकारियों ने जाकर के साइट इंस्पेक्शंस भी किए। और ये जो पूरे गंगा नदी की सहायक first order, second order tributary जितनी भी हैं, जिनमें यमुना सबसे प्रमुख है, उसके बाद में रामगंगा, काली, शारदा, इन सब नदियों पर जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, अन्य प्रदेशों में प्रगति जो है वो एक आध जगह को छोड़ करके बाकी सब जगह प्रगति बहुत ही संतोषजनक भी है। टाइम के कुछ जगह पहले भी चल रहे हैं, कुछ जगह टाइम के साथ भी चल रहे हैं, लेकिन दुर्भाग्य से यमुना की जो जो दुरावस्था आज है और आज जो दर्द मेरी माताओं बहनों ने आज जो सहन किया है, उसकी जिम्मेदार यदि कोई है तो केवल और केवल और केवल Kejriwal साहब की सरकार की अकर्मण्यता और दिल्ली जल बोर्ड की उदासीनता भरा रवैया है।
वो दिल्ली जल बोर्ड के जो उपाध्यक्ष हैं वो कह रहे हैं कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश से जो पानी आता वो अमोनिया लेके आता, जिसकी वजह से आज पानी के ये हालात है।
दिल्ली में 35 करोड़ लीटर सूवेज जनरेट होता है।
उस जनरेटेड सूएज के ट्रीटमेंट के लिए जो प्रोजेक्ट्स बनने थे वो सब प्रोजेक्ट्स अधूरे पड़े हैं। इसके अतिरिक्त दिल्ली में लगभग सत्रह इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में जो सी काम कर रहे हैं, उन सी का अभी फिजिकल वेरिफिकेशन हमने करवाया था सीपीसीबी के माध्यम से। उसमें से एक को छोड़ करके बाकी कोई भी सीईटीपी जो इंडस्ट्रियल Pollution इन्फ्यूज़ करता है, वो एक भी, वो एक को छोड़ करके कोई भी सीईटीपी जो है वो निर्धारित मानकों के अनुरूप काम नहीं कर रहा है। दिल्ली सरकार को हमने कहा कि इसकी जिम्मेदारी लें, इसमें काम करें, लेकिन परिणाम आप सबके सामने है।
बिल्कुल, ये थे जल शक्ति मंत्री जिनका बहुत साफ कहना था कि यमुना को साफ करने के लिए जो भी केंद्र के द्वारा परियोजनाएं दी गई वो या तो लेट लतीफ़ है या उन पे काम नहीं किया गया है। Kundan Singh, Times Now, Navbharat.
दरअसल केंद्र सरकार ने नदियों की सफाई के लिए नमामि गंगे मिशन के तहत राज्यों को फंड दिया था, जिसके तहत दिल्ली को सबसे ज्यादा 2361 करोड़ का फंड दिया गया। उसके बाद यूपी को 1300 से ज्यादा, हरियाणा को दो, 217 करोड़ और हिमाचल को 15 करोड़ से ज्यादा फंड दिया गया। लेकिन सफाई के नाम पर धरातल पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। यमुना नदी पर यह जहरीला झाग गवाही दे रहा है कि इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया गया। जल शक्ति मंत्री को भी आप सुन रहे थे जो ये आरोप लगा रहे हैं कि सरकार की, केंद्र सरकार की तरफ से फंड राज्यों को दिया गया था नदियों की सफाई के लिए, लेकिन उसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया गया। और यमुना पर जो जहरीला झाग आप देख रहे हैं उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं इस बात का कि ये पैसे कहां खर्च हुए होंगे। टाइम्स नाउ Navbharat ने जब केंद्र की ओर से दिए गए फंड को लेकर पर्यावरण मंत्री गोपाल राय से बात की तो वो गोलमोल जवाब देते नजर आए और यमुना के गंदे होने के लिए उन्होंने यूपी और हरियाणा को जिम्मेदार बताया।
सरकार के पॉलिसीज के बावजूद जब आप पैसे दिए गए नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अंदर भी, तो साफ दिल्ली सरकार कराने के पक्ष में नहीं है, ऐसा बोल रहे हैं वो लोग। हम्म।
ये झील है और वो नदी है।
जी।
नदी का पानी जो है वो आता है पीछे से, रोजाना बदलता रहता है।
हम्म।
झील का पानी स्थिर रहता है।
तो यमुना का, का साफ करने का आप इल्जाम लगा रहे हैं।
तो यमुना का पानी में यम, यमुना यमुना की जमीन गंदी है या पानी? पानी कहाँ से आया है?
जी।
कहाँ से पानी आता है यमुना में?
आप लोग यूपी और हरियाणा को बोल रहे हैं, आता है वहां से, बिल्कुल आता है।
वो आता नहीं है वहां से, आता है। तो जब पीछे से पानी गंदा आएगा तो यमुना कितना गिलास कितना भी चमका लोगे, गंदा पानी जब उसमें कोई गिराएगा तो गंदा दिखेगा।
सर दिल्ली वाले की तरफ पूछता हूँ सर कि कब तक मतलब उम्मीद करें कि यमुना साफ हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे पॉलिसीज हैं, आपकी ही पॉलिसीज हैं, सेंटर के भी हैं।
मैं क्या कहना चाहता हूँ, दो, दोनों चीजों को पहले अलग अलग आप समझो।
जी।
अभी जो यमुना के अंदर पानी अब झाग दिख रहा है वो तो पीछे से आया है।
टाइम्स नाउ Navbharat ने एक ऐसे परिवार से बात की जो पिछले 30 सालों से यमुना में स्नान करने आ रहा है, लेकिन आज तक उन्होंने कभी साफ यमुना नहीं देखी।
गंदे पानी की तस्वीर देख लीजिए, उसके बाद में श्रद्धा की तस्वीर देख लीजिए कि कुछ लोग अभी इसी गंदे पानी से नहाकर बाहर निकले हैं। एक दुख तो हो रहा होगा ना जब आप पानी में नहाए होंगे तो एहसास भी हो रहा होगा, क्योंकि मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझे बदबू आ रही है पानी में से, तो आप नहा के निकले इसमें से, तो आपको भी
फेस्टिवल है, फेस्टिवल है तो हमें तो नहाना ही होगा, क्योंकि ये Kejriwal तो सफाई करवाने वाला नहीं है।
नहीं, लेकिन जो गंदा पानी है उसमें नहाना तो और बीमार होने जैसा होगा ना।
तो कोई नहीं, हमारा तो फेस्टिवल है, हम फेस्टिवल करते हैं हर साल, तो आना पड़ता है हमें नहाने के लिए।
हम तो नहीं होते बीमार, हर साल नहाते हैं।
हम नहीं हुए हैं अभी तक बीमार।
हर साल नहाते हैं?
हाँ, बचपन से आज तक।
अच्छा, और हर साल ये इसी तरीके का गंदा पानी मिलता है या कभी साफ भी मिला?
नहीं, हमेशा गंदा ही रहता है।
जब आप यहाँ पर नहाने आई और आपने देखा, एक बार कैमरा घूमेगा, पानी सफ़ेद झाग, गंदा पानी, बदबू आ रही है पानी में से, तो थोड़ा डर भी लगा क्या कि बीमार तो नहीं हो जाएंगे?
लगा था डर थोड़ा, लेकिन बीमार नहीं होते क्योंकि हम भगवान के नाम से आते हैं ना।
आंटी, कितने सालों से आ रही हैं आप?
मैं तो तीस साल से आ रही हूँ।
हम्म,
हम्म, यही आती हूँ नहाने हर साल। साल
तीस साल में कभी का तस्वीर नहीं बदली यमुना की?
नहीं, पहले तो और गंदे आते थे सर, अभी तो थोड़ा सही भी है, पहले तो और गंदे आते थे।
हम्म। अच्छा, सरकारी दावे जो होते हैं, जो हमेशा एक बड़ा बजट निकाला जाता है कि यमुना साफ हो जाएगी, गंगा साफ हो जाएगी, वो सब खोखले नजर आते हैं जब आप लोग इसमें जाके स्नान करते हैं।
हाँ तो क्या करूँ, नहाना तो पड़ेगा ना, मजबूरी में नहाते हैं।
अब आप देखिए, ये आईटीओ के किनारे का यमुना घाट है, जिस पर कल बहुत राजनीति भी हुई। बीजेपी के कार्यकर्ता आए, आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच में खूब इस बात को लेकर बहस भी हुई। तस्वीरें आप देख लीजिए, हालांकि पानी का बहाव तेज है, यही वजह है कि आपको थोड़ा सा झाग कम दिखेगा, लेकिन आसपास अगर देखेंगे तो वाइट जहरीले पानी के ऊपर एक चादर आपको नजर आएगी। श्रद्धा ये है कि लोगों को छठ के दौरान यहाँ पर मजबूरी में आकर नहाना पड़ा है, लेकिन पिन-, पानी कितना गंदा है, इसके पास खड़े होकर ही इसका एहसास हो रहा है। बहुत तेज बदबू के साथ ये पानी यहाँ से बह रहा है। सवाल यही उठ रहे हैं कि आखिर यमुना इतनी मैली अभी तक क्यों है, क्यों पिछले इतने सालों से तमाम दावे खोखले नजर आते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट बालकृष्ण के साथ पुलकित नागर, टाइम्स नाउ, Navbharat.
पैसे केंद्र से आते हैं, आपके टैक्स से आते हैं, लेकिन दिल्ली सरकार का कहना कि ये पानी यमुना में गंदा हरियाणा और उत्तर प्रदेश से आता है। छोटा सा ब्रेक, आगे कई और खबरें।